कहीं सैलाब से बेहाल है, कहीं भीशन गर्मी है, कहीं जंगलों में आग भड़की है, कहीं सूखा है, कहीं सैलाब है लोग यहाँ पर डूबे नज़रा रही, यह प्रक्तिका प्रकोप है लगातार बढ़ते टेंपरेचर से मौसम की अनिश्यताएं काफी ज़ादा बढ़ती जा रही है यारप के वो इलागे जहाँ पर जून जुलाई में काफी ठंड भुआ करती थी, अब आज वहाँ भीशन गर्मी पड़ रही है ऐसे लागे जहाँ पर अच्छी बारिश हुआ करती थी, वहाँ पर इलागे सूखे के हालाद से जूज रहे हैं और जहाँ पर बारिश हुआ करती थी, इतनी जादा वहाँ पर अब हो रही है कि शहर की शहर पानी में डूब रहे है मौसम की बदलते मिजास को लेकर संविक्त राष्ट संग और दूसरी संस्थाएं कई बार वान कर चुकी हैं लेकिन कोई सुनने को तयार नहीं है अप्रैल में जारी संविक्त राष्ट की क्लाइमिट रिपोर्ट में दुनिया के भविश्व की एक ऐसी तस्विर के बारें बताया गया है जो बहुत जादा डरावनी है आपको देखना चाहिए आखिर किस तरह से वान किया गया है ओसम में देशी से होते मतला खत्रा धर्ट वैड वार से बढ़ा है यूरोप मिल्लू अमरीका में दावानर क्या ये नवाही का सिग्नल है साथा ये चलबायू का आपातकान है कहीं बाव के हाला दूपते शहर और पानी का हाहा का कहीं फीशर गर्मी रेकॉर्ट तोरता था पान और जंगलों में फैली भयानका ये बौसम के विक्राल तेवन जो पोरी दुनिया को डरा रहे एक ही वक में धर्दी के कई हिस्से कर्मी सित्प रहे तो कहीं आस्मान से गिरते पानी ने चल प्रले बचा रखी धर्दी तबाही के सिक्नल दे रही ये खतरा कितना बड़ा है इसकी दराने वाली तस्वीर क्लाइमट चेंज पर सयुक्त राष्ट के रिपोर्ट में पेश की गई है अप्रेल में जारी की गई सयुक्त राष्ट के इस रिपोर्ट को ध्यान से पढ़ेंगे तो फिल जाएंगे क्योंकि जिस तरह दुनिया चल रही आने वाला वक्त वहती खतरनाक हो सकता है रिपोर्ट के पताविक अगर इस्थित्या जैसे चल रही है वैसे ही चलती रही तो आने वाले साल धर्थी के लिए कई नई आफ़त लेकर आ सकते हैं इस रिपोर्ट में लिखा है खतरनाक आपदाओं की संख्या 40% की रफ्तार से बढ़ने का खतरा है रिपोर्ट के पताविक साल 2030 तक दुनिया को हर साल करीब 560 विनाशकारी आपदाओं का सामना करना पड़ेगा ये कितना खतरनाक है इसका अंदाजा आप इस बात से लगाईए 2015 में विनाशकारी आपदाओं की संख्या करीब 400 विए जलवायू परिवर्तन की वज़े से धर्ती पर खतरनाक आपदाओं की रफ्तार कितनी तेज हो गई है अगर इसे समझेगे तो चौक चाहेंगे रिपोर्ट बताती है कि 1970 से 2000 तक दुनिया में हर साल आने वाली आपदाओं की संख्या 90 से 100 थी रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि ग्लोबल पॉर्मिंग की वज़े से औरसम में हो रहे है खतरनाक बताओं से घर्टी पर कैसी कैसी आपदाएं बढ़ेंगी जंगलों में भयानक आग लगने की घटनाएं बढ़ेंगी बाड जैसी आपदाओं में बढ़ोतरी होगी इसके साथ ही पहामारी में इसाफा होगा यही नहीं केमिकल एक्सिडेंट जैसी तबाही लाने खतरनाक आपदाएं होंगी सेयुद्राश्ट्र के रिपोर्ट में जेतामनी दी गई है कि अगर दुनिया भर के देशों ने खोई ले देल और गैस से होने वाले उत्सरजन में भारी कभी नहीं की तो ग्लोबल बाबिंग के विनाशकारी हसर से धर्दी पर तबाही जिन्ताएं वाजिव है योग की छे साल पहले 2016 में पेरिस जलवाईव परिवर्टर सब जोने में ग्लोबल वार्मिंग की सीमा एक दशमलव पाच देगी गई थी इसका उदेश ये दुनिया भर में तीन हाउस गैस उद्सरजन को कम करना है जिससे इस सदी में ग्लोबल टेमपरेचर को पहले से दो डिगरी सेल्सियस तक निसीमित लिया जा सके संयुक दुराष्टर की ही एक रिपोर्ट के मताबिक अगर तापमान में उन्नीसवी सदी की तुल्ला में एक दशमलव पाच दिगरी सेल्सियस की पहोत्री हो जाती है तो उसके चलते 14 परसेंट प्रजातियों के खत्र होने का खत्रा मत्राने लगेगा अगर तापमान में तीन दिगरी सेल्सियस का इज़ापा हुआ तो धर्टी पर रहने वाली 29 परसेंट प्रजातियों औरी तरह खत्र हो जाएंगी ये भी चौकाने वाली बात है कि तेजी से बढ़ते कारबन उनसर्जन की वज़े से 19 सथी के पाद से धर्टी का तापमान एक दशम लवग एक डिगरी सेल्सियस पर चुगा है जल्वायू परिवर्तन का विनाशकारी असर बोरी दुनिया की अर्थ विवस्थाओं पर होगा वानव जीवन पर गंभीर संकट खड़ा होने का खत्रा है सेयुक्त राष्ट की एक रिपोर्ट के पुथाविक चल्वायू परिवर्तन का सबसे बड़ा खत्रा शेहरी आबादी पर हो अनुमार है कि बोरी दुनिया में करीब 360 करोड लोग चल्वायू परिवर्तन से पुथावित हो सेयुक्तराश्टर के क्लावेट रिपोर्ट में जिस खत्रे के बारे में दुनिया को भागा किया गया उसे सेयुक्तराश्टर के महासचिव एंटोनिय गुदरिस के शब्दों में कहे दुनिया आपता के लिए फास्ट ट्रैक बढ़े